मीठे वाफल्स तो आपने बहुत खाए होंगे ये सेवरी वाफल्स इतने कमाल के हैं कि आप इसको रोज बनाना चाहेंगे एक कप सूजी के अंदर आधा कप दही डाला है और उसमें नमक और मिर्च डाल दिया है अब इसमें डाल दिजे ठेर सारी अपने पसंद की वेजीस हमने बारिक कटी हुई शिमला मिर्च, हरा दन्या और हरी मिर्च डाली है डाल दिजे इसमें एक चुटकी इनो और उसमें पानी अच्छे से मिक्स कर लिजे वाफल मोल्ड पे लगा दिजे थोड़ा सा ओईल और उसमें डाल दिजे सूजी वाला पैटर ये वाफल मेकर बड़े काम की चीज है इसमें हम डिफरेंट डिफरेंट तरह के वाफल्स बना सकते हैं हमने इसको लेवल कर लिया है अब इसको हम 10 मिनट के लिए क्रिस्पी होने तक पका लेंगे है ना कितना आसान वाफल्स बनाना वाइर पे थोड़ी दे ठंडा करने के लिए रग दीजे और जस्ट इन्जोई वाफल्स तो आपने बहुत खाएं होंगे आज हम बनाने वाले हैं ब्रॉकली वाफल्स ये हाई प्रोटीन वाफल ब्रेक्फस के लिए परफेक्ट है ब्रॉकली स्प्राउट्स अत्रक और लैसुन मिक्सिंग जार में डालकर बार एक पीस लिया है इसमें डाल दीजे नमक मेर्च और सारे तरह की कैप्सिकम थोड़ा सा इनो डालकर इसका बैटर बना लीजिए वाफल स्टैंड में थोड़ा सा ओईल लगाकर ब्रॉकली का बैटर डालकर उसको दस मिनट के लिए हमको रोस्ट करना है पर मालूम में फ्रेंड्स ये मुझसे अब निकली नीरा है क् क्योंकि इसमें कोई बाइंडिंग एजिंट नहीं था बचे हुए बैटर में थोड़ा सा सूजी मिला कर हम एक बार और ट्राय करते हैं अब इसमें हमने दो चमब सूजी मिला ली है जिससे बाइंडिंग हो जाए हलका सा ओईल डालकर क्रिस्पी होने तक हम इसको और माबलस क्रिस्पी हैल्दी वाफल बनकर बिल्कुल तयार है ब्रेकफास्ट के लिए आज हम बनाएंगे बेसन के क्रिस्पी वाफल्स हमने बेसन में थोड़ा सा नमक और मिश डालकर पानी डालकर बैटर बना लिया है जैसे चिले का घोल बनाते हैं ना फ्रेंड्स बिल दालकर उस पर थोड़ा सा पानी डालेंगे और उसे मिक्स कर लेंगे अब वाफल मेकर में थोड़ा सा ओल लगा कर ये मिक्स डाल देंगे वैसे ओल लगाने की इतनी जरूरत भी नहीं है पर थोड़ा क्रिस्पी होने के लिए हम ओल लगा ही लेते हैं इसको भी हमें साथ से 8 मिनट के लिए पकाना है शुरू के 2 मिनट आप इसको बिल्कुल मत खोलिए वरना वो खराब हो जाता है उसके पांच जितना क्रिस्पी चाहिए उतनी देर पका लीजिए ब्रेक्फास्ट में वाफल पॉफेक्ट आइडिया होता है